Mastered का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Mastered का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो जिस चीज़ को मास्टर किया गया हो या जो मास्टर किया गया हो उसे एडजेक्टिव के रूप में Mastered कह सकते हैं। इसके अलावा मास्टर का past tense और पास्ट पार्टिसिपल यानी कि सेकंड और थर्ड फॉर्म होती है Mastered. और मास्टर का अर्थ होता है वशीभूत करना, अधीन करना, संचालन करना, संपूर्ण करना, निपुणता प्राप्त करना, काबू में रखना, ज्ञान प्राप्त करना, रहनुमाई करना, संपूर्ण करना, महारत हासिल करना या स्वतंत्र हो जाना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि उसने जहाज के चालक दल में महारत हासिल की है तो आप कहेंगे he has mastered the ship's crew. He has mastered the ship's crew. या अगर आप ये कहना चाहें कि उसने तकनीक में पूरी तरह से महारत हासिल कर ली है तो आप कहेंगे she has fully mastered the technique. She has fully mastered the technique. या अगर आप ये कहना चाहें कि उसने अनुबंध की भाषा में महारत हासिल की है तो आप कहेंगे she has mastered the language of contract. She has mastered the language of contract.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।